हेलो फ्रेंड्स, आज हमको एक क्विक अंडरस्टैंडिंग करेंगे CEMENT MANUFACTURING PROCESS के बारे में। फुल डिटेल्स लास्ट स्टार्ट से एंड तक हम टोटल बताएँगे कि कैसे सीमेंट बनाया जाता है डायग्रामेटिक प्रोसेस में। अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना और कुछ डाउट्स हो तो मुझे कमेंट्स पर ज़रूर करना। तो डायग्रामेटिक प्रोसेस में जानने का ये फ़ायदा है कि अगर कोई इंटरव्यू में आप गए तो डायग्राम याद करके गए तो आप अच्छा जवाब दे सकते हैं प्रोसेस कैसे मैन्युफैक्चर होता है उसके बारे में। तो चलिए जल्दी स्टार्ट करते हैं। टोटल डायग्राम मैं बना के रखा हूँ, आपको जस्ट एक्सप्लेन करना है। तो ये है CEMENT MANUFACTURING PROCESS. तो चलिए रॉ मटेरियल से स्टार्ट करते हैं। रॉ मटेरियल्स क्या क्या यूज होता है CEMENT MANUFACTURING PROCESS में। तो पहले जो मेन चीज़ जो मटेरियल यूज होता है CEMENT MANUFACTURING PROCESS में वो है लाइमस्टोन। लाइमस्टोन 95% तक जो रॉ मटेरियल है वो लाइमस्टोन मेन इंग्रेडिएंट है सीमेंट बनाने का। उसके साथ लैटराइट, सेल, रेड मड, ये हम एक्स्ट्रा चीज़ हम इसके साथ ऐड करते हैं जो कि हम आगे जाके आपको मालूम चलेगा कहाँ से कैसे ऐड करते हैं। तो रॉ मटेरियल तो हो गया लाइमस्टोन। अभी लाइमस्टोन हम कहाँ से लाएँगे ना, रॉक से क्वेरिंग करेंगे। बड़ा बड़ा जो रॉक्स है, जो पत्थर है, उसके नीचे लाइमस्टोन दबा रहता है। तो हम उसको, हम वहाँ पे क्या करते हैं ना, बड़ा ड्रिलिंग मशीन लेके वहाँ पे हम ड्रिल करते हैं, वहाँ पे डायनामाइट लगा के उसको ब्लास्ट करते हैं। ब्लास्ट करने के बाद हमको वहाँ पे लाइमस्टोन मिलता है बड़ा आकार में। और लाइमस्टोन को हम लोग उसको निकालते हैं वहाँ से और डंपर में लोड करके हम फैक्ट्रीज तक लाते हैं। फैक्ट्रीज तक लाने के बाद तो दूसरा प्रोसीजर है वो है क्रशिंग। उसको जो बड़ा पीस लाइमस्टोन, जो पत्थर जैसा बहुत बड़ा बड़ा पीस है, उसको क्रश किया जाता है। दो तीन क्रशिंग मशीन के साथ ये ट्रांसफ़र होता है। तो मेन क्रशिंग मशीन है वो है compound impact, compound impact crusher. Compound impact crusher में ये जो बड़ा पीसेस है, जो बड़ा बोल्डर पीसेस है, इसको अच्छा से क्रश किया जाता है, छोटा पीस में इसको तोड़ा जाता है। तोड़ने के बाद इसको बेल्ट कन्वेयर के थ्रू हम इसको स्टैकिंग करते हैं ओपन स्पेस में with the help of stacker. Stacker से इसको जो मेटल हम लोग इसको क्रश किए, तीन चार स्टेप्स इसको क्रश किए, इसको एक पाउडरी फॉर्म में लाने के लिए, क्योंकि अभी पाउडर बना नहीं है, बड़ा पीसेस अभी भी है, इसको हम स्टैक करके ओपन स्पेस में स्टैक करके रखते हैं। इसको एक होमोजा-, होमोजनाइज्ड करने के लिए प्रॉपर होमोजेनाइजेशन रहेगा जितना देर ये ओपन फील्ड में रहेगा। स्टैकिंग होने के बाद हम लोग इस ये जो लाइमस्टोन का जो पाउडर मटेरियल्स निकला उसको हम लाइमस्टोन हॉपर में कलेक्ट करते हैं।
ये हो गया लाइमस्टोन, हम लोग के पास एक इंग्रेडिएंट आ गया जिससे कि आगे सीमेंट हम लोग बनाएंगे। अब कैसे लाइमस्टोन आया ये तो आपको मालूम चल गया। अभी जो रॉ मटेरियल में बोल रहा था लैटराइट, आज हम लैटराइट का यूज़ हम लोग यहाँ पे करेंगे सीमेंट बनाने के लिए। तो ये जो लैटराइट है इसको एक हॉपर में कलेक्ट करके पहले से रखा जाता है। इसका कलेक्शन हम लोग इसके बाद वाला वीडियो में हम लोग जानेंगे कि लैटराइट कैसे आया, कहाँ से आया। तो ज़्यादा नहीं, ये 5% ऑफ लैटराइट यूज होता है, लाइमस्टोन यूज होता है 95% तक। ये एक वेरिएंट देने के लिए वो जो प्रोडक्ट को कैल्शियम कार्बोनेट को डिकम्पोज करने के लिए जल्दी इसको मिलाया जाता है लैटराइट को लाइमस्टोन के साथ, लाइमस्टोन पाउडर के साथ। तो ये तो लैटराइट और लाइमस्टोन और लैटराइट हमारे पास आ गया। 95% percentage of limestone and 5% of laterite ये हम डालेंगे वर्चुअल रोलर मिल में। ये वर्चुअल रोलर मिल में कैसे हम डालेंगे? Through belt web feeder. ये वेब फीडर क्या होता है? ये एक बेल्ट कन्वेयर ऐसा है जिसको हम कंट्रोल कर सकते हैं थ्रू पीएलसी ऑपरेटिंग सिस्टम में इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। कितना अमाउंट देना है इस हिसाब से ये वेब फीडर से वीआरएम को हम लोग प्रोवाइड करते हैं। हमारे पास पहले से प्रोग्रामिंग किया जाता है जिसमें से लाइमस्टोन हॉपर के पास से इसके पास और भी लगा रहता है, वाइब्रेटिंग स्क्रीन्स लगा रहता है, वाइब्रेटिंग फीडर लगा रहता है। वहाँ से 95% जो आपका लाइमस्टोन पाउडर है वो आके वीआरएम में आके पहुँचता है। उसके साथ लैटराइट 5% में आके यहाँ पे आके पहुँचता है। यहाँ पे मिलिंग होता है, अच्छा से उसको पीसा जाता है, उसको और भी पाउडरिंग फॉर्म में मिक्स करके पाउडरिंग फॉर्म में लाया जाता है। अच्छा से उसको पाउडर होने के बाद जो भी, लेकिन अभी भी ये प्योर पाउडर नहीं है, बहुत अभी भी पीसेस है उसमें। उसको मिलिंग करने के बाद इसको हम आके ब्लाइंडिंग साइलो में आके जमा करते हैं, जिसको इस यहाँ पे इसको और भी होमोजेनाइज्ड किया जाता है। बिल्डिंग साइलो में जमा होने के बाद अभी ये जो मिश्रण हो गया लाइमस्टोन और लैटराइट को, अभी इसको गर्म करेंगे। कैसे? क्योंकि इसका जो कैल्शियम कार्बोनेट है इसके अंदर, इसको डिकम्पोज होना है। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, वही बेल्ट वेब फीडर के थ्रू इसको हम एलिवेटर में डालेंगे। ये एक बकेट एलिवेटर है जो कि नीचे से ये जाके प्री हीटर साइक्लोन में जमा करता है मटेरियल्स को। ये प्री हीटर साइक्लोन वेसल एक ऐसा वेसल्स है जो कि ऊंचाई में बनाया जाता है, जिसमें मटेरियल्स जो हमारा कौन सा मटेरियल है, लाइम लाइमस्टोन जो बनाया गया था, जो मतलब ग्राइंडिंग पीस और लैटराइट का जो मिक्सचर किया हम रोलिंग मिल में, उसका जो मिक्सचर को वही मटेरियल को हम लोग हॉट एयर के संपर्क में लाते हैं।
बहुत सारा चैम्बर होता है प्री हीटर में। पहला जो जब एंट्री होता है मटेरियल, तब उसका टेम्परेचर मटेरियल्स का जब हॉट एयर के कांटेक्ट में आता है वो 300 डिग्री सेल्सियस में आता है। जैसे जैसे वो नीचे जाता है टेम्परेचर बढ़ता रहता है और बढ़ते बढ़ते 850 डिग्री सेल्सियस तक आ जाता है। इतना टोटल प्रोसेस में कैल्शियम कार्बोनेट आपको डिकम्पोज हो जाता है, लेकिन 95% तक ये डिकम्पोज होता है। अभी भी 5% रिमेनिंग है हमारा प्योर सीमेंट बनने के लिए। इस, इसके टोटल प्रोसेस के बाद जो भी आउटपुट रहता है इसको किल में लिया जाता है। अब ये किल क्या है? एक किल एक बड़ा होराइजेंटल सिलेंडर है, बहुत बहुत बड़ा होराइजेंटल सिलेंडर, 500 टू 300 इसका लेंथ हो सकता है। इस सिलेंडर में हम लोग इसको डालते हैं। ये एक भट्टी है जिसको ये रोटेटिंग पार्ट में गर्म जो मटेरियल है उसको और गर्म करके इसको हम लोग फ्राई जैसे करते हैं, फ्राइंग करते हैं। यहाँ पे यहाँ पे इसका डिग्री मिनिमम 1400 डिग्री सेल्सियस के आसपास आ जाता है मटेरियल का। इतना गर्म चैम्बर से इसको ऐसे, इतना गर्म चैम्बर से हम इसको ऐसे फ्राई करते हैं, तब जाके और जो 5% हमारा कैल्शियम कार्बोनेट बचा हुआ था वो टोटल डिकम्पोज हो जाता है। और जो यहाँ से हम लोग को आउटपुट मिलता है उसको हम क्लिंकर बोलते हैं। यहीं से आपका क्लिंकर का फॉर्मेशन होता है, राइट दोस्तों। अब ये क्लिंकर जो आउटपुट हमको किल से निकला उसको हम ठंडा करेंगे कूलर में। तो कूलर में जो आउटपुट निकला, अभी तो इसका टेम्परेचर कम से कम four hundred, fourteen hundred degree Celsius में हमको गर्म किए थे, इसको हम अभी इसको कूलर में कूल करेंगे। कूल करने के बाद जो आउटपुट मैटर निकलेगा उसका टेम्परेचर कम से कम 70 टू 80 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा। ये जो आउटपुट है, ये जो क्लिंकर जो निकला, इसको हम अभी अच्छा से ग्राइंडिंग करेंगे। अच्छा से ग्राइंडिंग करके इसको साइज अगर थोड़ा बड़ा रह गया, अभी तो गर्म है, ये अच्छा से क्रश हो जाएगा। और अच्छा से ग्राइंडिंग क्रशिंग करने के बाद हम इसको क्लिंकर हॉपर में जमा कर देंगे। तो ये तो हमारे पास क्लिंकर तो आ गया। तो अभी आगे का प्रोसेस क्या है? अभी और एक मटेरियल इसमें ऐड किया जाता है, वो है जिप्सम। आप बोलेंगे अभी जिप्सम क्या है? ये लैटराइट और जिप्सम का कलेक्शन हम दूसरे वीडियोस में जानेंगे। अभी इतना जान के रखिए कि जिप्सम क्लिंकर के साथ क्यों मिक्स किया जाता है, क्योंकि जिप्सम अगर हम लोग क्लिंकर के साथ मिक्स नहीं करेंगे तो जो सीमेंट है, अगर जब ये वाटर के कारण, अगर मान लीजिए एक सीमेंट है जिसमें हम लोग जिप्सम मिक्स नहीं किए, तो अब जैसे ये वाटर के कांटेक्ट में आएगा तो हमारा क्या है, सीमेंट हम लोग ईटा जोड़ने के लिए यूज करते हैं, तो ईटा के ऊपर अगर जब हम सीमेंट दिए तो वो जल्दी हार्ड हो जाएगा। अगर जल्दी हार्ड हो गया तो हम लोग कैसे जोड़ने को जोड़ पाएंगे, हमारा तो कंस्ट्रक्शन प्रोसेस वो तो बहुत क्रिटिकल हो जाएगा।
इसके लिए हम लोग जिप्सम यहाँ पे ऐड करते हैं, वो क्या होता है, इसको एक टाइम देता है, जल्दी कम मतलब कम स्पीड में वो हार्ड होता है सीमेंट। सीमेंट थोड़ा देर से हार्ड होता है, उसको थोड़ा सॉफ्टनेस मिलता है। पहले मिक्सिंग मिक्सिंग करेंगे, उसके बाद एक के बाद एक जो ब्रिक्स है उसको जोड़ने के लिए वो जो टाइम रहता है, जितना टाइम वो सीमेंट सॉफ्ट रहता है उस किसके लिए रहता है, जिप्सम ऐड करने के लिए रहता है। इसलिए मेनली जिप्सम हम ऐड करते हैं उसको थोड़ा कंट्रोल करने के लिए, उसका हार्डनेस को जल्दी। तो सेम वे जैसे लैटराइट यूज हुआ था, फाइव परसेंट ओनली हम लोग जिप्सम ऐड करेंगे और ninety five percent clinker add करेंगे। क्लिंकर क्या है, लाइमस्टोन और लैटराइट का मिक्सचर है जो कि आगे के प्रोसेस से होके आके पहुंचा है, जिसको हम अभी क्लिंकर बुला रहे हैं। और अभी हम लोग जिप्सम ऐड कर दिए। जिप्सम और क्लिंकर को हम बेल्ट वेब फीडर के थ्रू एक प्रॉपर मैनेजमेंट के साथ हम लोग मिक्सर और ग्राइंडिंग मशीन में लाके पहुंचाएंगे। मिक्सर और ग्राइंडिंग मशीन में ये दोनों चीज़ अच्छा से मिक्स होने के बाद हम ये अभी ये हम लोग सीमेंट जनरेट कर चुके हैं, जो कि सीमेंट साइलो में आके जमा हो जाएगा। सीमेंट साइलो में हम लोग अभी हम लोगों को सीमेंट फॉर्मेशन हो गया है, तो अभी सीमेंट को हम लोग आगे पैकिंग प्लांट में भेज देंगे बेल्ट कन्वेयर के थ्रू। बेल्ट कन्वेयर के थ्रू ये पैकिंग प्लांट में आया। पैकिंग प्लांट में सब बोरीस रहते हैं, उसका पैकिंग का बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स रहते हैं जिसमें कि बैग्स टू बैग्स पैकिंग होते रहते हैं। अच्छे से पैकिंग होने के बाद इसको लोडर फीडर के थ्रू हम लोग ट्रक में लोड कर देते हैं। ट्रक उसके बाद विंग मशीन को जाता है, विंग मशीन में इसका वेटेज होता है ट्रक का, और उसके बाद वो मार्केट में डिलीवर हो जाता है। यही है टोटल प्रोसेस सीमेंट प्लांट का। जैसे जैसे आपको प्रोसेस बताते गया इसको अच्छा से आप नोट डाउन कीजिए, और अगर लास्ट में आप इसका टोटल एक स्क्रीनशॉट भी अभी ले सकते हैं इसको आगे पढ़ाई करने के लिए। तो टोटल यही प्रोसेस है सीमेंट बनाने का। अगर आपको ये अच्छा लगा तो मेरे साथ जुड़े रहिए। कुछ डाउट्स है तो प्लीज़ मुझे प्रोवाइड कीजिए, मेरे को कमेंट्स कीजिए, आगे जैसे आपको और भी सीमेंट के ऊपर जानकारी मैं ला सकूं। एक बेसिक प्रोसीजर है, आप इसको अच्छा से नोट डाउन कीजिए जिसको आपको कोई स्टेप आप भूलेंगे नहीं। अगर प्रैक्टिकल वीडियोस देखते हैं तो हम आपको भूलने का चांस है, लेकिन ये एक सिस्टमेटिक है, इसको अच्छा से डायग्राम कर लीजिए और इसमें आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। अगर कोई भी पूछेगा तो आप बहुत कुछ बता सकते हैं और इंटरव्यू में बताने के लिए बहुत कुछ रहता है, आप चुप नहीं रह सकते वहाँ। वीडियो को अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और कुछ डाउट्स आया तो मुझे कमेंट्स कीजिए। Thank you very much.